क्या अभिशे को कुछ चीजों का पश्तावा है। अब जानते ही हैं कि यह फिनाले वीग है और अब फिनाले वीग से पहले यह जो है क्यामरे को देख कर अभिशे कुछ चीजों का जिक्र करता हुआ नजर आया है कि भई कुछ गलतियां हुई है, कुछ गलतियों को माफ कर दिया जाए और मैं ऐसा ही हूँ जैसा आप लोगोंने देखा है तो यहां मैं आपको बता दो कि फिनाले वीक है और इनके पास करने के लिए honestly कुछ भी नहीं है सब कुछ तो खत्मी हो चुका है और छे बज़े आज जो है वोटिंग ट्रेंड खत्म मतलब बोटिंग लाइन बंद हो जाएगी उसके बाद मुझे लगता है कि जो लाइव ओडियंस है वो घर के अंदर एंटर होगी और इनका इलिमिनेशन होगा हाला कि इसको लेके किसी तरह का कोई confirmation नहीं है पर यह लोग जो आपस में ही आज लाइफीड में बात कर रहे थे उसके आधार पर मुझे ऐसा लग रहा है जो मैंने गैस किया है तो यहां मैं आपको बता दूं कि अभिशेग जो है बैठा हुआ था बहुत देर से camera जो है नो उसी पर camera है और उसी को दिखा रहे हो camera पर देखकर बोल रहा है कि मैंने गलतिया की है पर इस शो में कुछ चीजों को अगर हम याद रखे तो हम आगे बढ़ सकते हैं मैंने भी गलतिया की है पर में उसारी गलतिया past से जोड़ी हुई थी मैं आप लोगों से माफी मांगता हूँ पर मैं ये भी कहना चाता हूँ मैं जैसा हूँ ऐसा ही हो तो ये बात अभी शेक बार बार जो याद लाइफ फीड में दोहराते हूँ नजर आए और उनका ये कहना था कि कुछ लोग अगर उन इन चीजों पर जज़ कर रहे हैं कि उसने क्या-क्या अग्रेशन में ईशा को चीजे बोली तो मेरे ख्याल से उसका जो context था वो यही था कि जो चीजे मैंने बोली वो past के relationship का ही एक baggage था जो मैं carry करके इस show में आया था और उसकी वज़े से मैंने बोली लेकिन मैं जो है अपनी तरफ से उन सभी से माफी मांगते हूँ अगर मैंने hurt किया हूँ media press conference में भी वो बार बार जो है बहुत सारी चीजों के लिए माफी मांगते है नजर आए थे तो यहां पर एक बाद फिर से जो है अभिशेक इन चीजों के लिए माफी जैसा मांग रहा था तो यहां मैं आपको बता दू कि अब जो चीजे हैं उनको देखकर ऐसा लगता है क अभिशेक अब कैमरे की तरफ देखकर या कैमरे पर अकेले बैठा था तो कैमरे से बात करता हूँ नजर आया और कहता नजर आया कि मैं जैसा हूँ ऐसा ही हूँ मतलब अगर मैंने अग्रेशन दिखाया है तो मैं रियल हूँ मैंने पास की चीजों के बारे में बोला है तो ही है तो आप क्या कहेंगे कमेंट में अपनी राय लिखकर जरूर बताएं